Raj Ne Lagaya Poonam Par Gair Mard Ke Saath Raat Betane Ka Ilzaam, पूनम के निकले आंसू, राज पूनम हुए अलग। Colors TV के शो Qayamat Se Qayamat Tak के अपकमिंग एपिसोड में हमें ये देखने मिलेगा जैसा कि राज पूनम पर इस बात का गुस्सा निकालता है कि वो अपने कलीग रजनीश के साथ पूरी रात बाहर रहकर आई है, जहां पर पूनम के ऊपर आरोप लगाता हुआ राज नजर आता है और अपने ऊपर इतना घिनौना आरोप सुनकर पूनम बुरी तरीके से शॉक्ड हो जाती है और राज पर गुस्सा करने लग जाती है कि आखिरकार वो उसका पुराना वाला राज है ही नहीं, क्योंकि अगर वो पुराना वाला राज होता तो अपनी पूर्णिमा संग कभी इस तरीके से राज बात नहीं करता। यहाँ पर पूनम पर और भी बुरी तरीके से गुस्सा हो जाता है राज, जहां पर उसका ये कहना होता है कि उसे तो ऐसा महसूस होने लगा है कि ये उसकी पूर्णिमा है ही नहीं बल्कि कोई दूसरी पूनम ही है। यहाँ पर जब पूनम ये बताती है कि वो राज को पहले जैसे नज़रिए से देख ही नहीं पा रही है, उसका ये बदला हुआ बर्ताव देखकर यहाँ पर राज भी गुस्से में आकर पूनम से ये कह देता है कि अब उन दोनों का नज़रिया काफ़ी ज़्यादा बदल गया है, जिसके चलते उसे तो इस बात का अंदाज़ा हो चुका है कि आगे चलकर भी कभी राज और पूनम के नज़रिए एक दूसरे से नहीं मिलेंगे, जिसके चलते उनका अलग हो जाना ही बेहतर रहेगा। वेल, ऐसे में क्या होने वाला है आगे जानने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।